आपके पास moto g85 है, g65 है या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप notification customise कैसे कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे notification आपको ऑन ऑफ करना है या सेटिंग करनी है तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, notification के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको app notification का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे ये सारी एप्लीकेशंस खुल जाएंगी। अगर नहीं आ रही है तो यहाँ पे जाके आप ऑल ऐप कर लेंगे। ये सारी की सारी एप्लीकेशंस वो हैं जिनके notification आपको रिसीव होते हैं फ़ोन में। अब ये जो ऑप्शन है इसे आप ऑन कर सकते हैं, ऐसे करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। ये तो हो गया कि डायरेक्टली आप टोटल सारे के सारे notification ऑफ कर रहे हैं, लेकिन आप इस लोगो इस पे क्लिक करेंगे जहाँ पे ये लिखा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ से आप अंदर से कस्टमाइजेशन कर सकते हैं कि अगर इसका notification आपको रिसीव नहीं हो रहा है तो आप ऑन कर सकते हैं या फिर ऑफ कर सकते हैं। ऐसी चीज़, ये चीज़ हो गई। और इसके बाद यहाँ पे ये क्रोम में तो ज़्यादा ऑप्शन आते हैं, जैसे कि इसका आपको साउंड नहीं चाहिए, साइलेंट करना है तो ऐसे करके कर लेंगे। इसी टाइप से आप यहाँ पे और भी सेटिंग्स कर लेंगे। ऑन ऑफ ये हो गया। और जो चीज़ आपकी ऑन ऑफ नहीं हो रही है, ये सिस्टम के एस एम एस होते हैं, notification होते हैं, इसका आप कुछ नहीं कर सकते, ये आएंगे आएंगे, ठीक है। ये चीज़ हो गई। इसके बाद यहाँ पे आपको notification history पे जाना है, इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के लिए इसलिए कह रही हूँ कि जो भी notification यहाँ पे आपको आए हुए होते हैं, अगर गलती से आपने सारे हटा दिए, कुछ इंपॉर्टेंट एसएमएस मैसेज notification था जो आपको पढ़ना था लेकिन आपने मिस कर दिया, आप यहाँ पे आके देख सकते हैं पूरे दिन का, कल का एसएमएस आपको यहाँ पे मिल जाएगा। notification एसएमएस इंपॉर्टेंट आप यहाँ पे पढ़ लेंगे, ठीक है। ये चीज़ हो गई। बाकी यहाँ पे कन्वर्सेशन आ जाती है, चैट वगैरह यहाँ पे शो हो जाएंगे जो भी टेक्स्ट मैसेज के होते हैं। और इसके बाद बबल्स आ जाता है, बबल्स यहाँ पे ऑन है तो ये कुछ इस टाइप से दिखता है। notification आता है ना पॉपअप स्टाइल में स्क्रीन पे, तो इसको आप ऑफ कर लेंगे अगर नहीं चाहिए तो। इसके बाद कुछ नहीं करना, बैक कर लेना है और यहाँ पे डिवाइस एंड app notification छोड़ देंगे। notification ऑन lock screen, अगर साइलेंट notification वगैरह हाइड करनी है, चैट हाइड करनी है तो इसको क्लिक कर लेंगे। कुछ साइलेंट कर रखा है उसकी चैट हाइड रहेगी। सेंसिटिव notification को आप बंद रखेंगे, ऑन नहीं करना है इसको। और इसके बाद यहाँ पे कुछ जर्नल सेटिंग आ जाती है, जैसे डी एन डी लगा सकते हैं, do not disturb. Notification flash light चाहिए तो आप इसे ऑन कर सकते हैं, ठीक है। ये स्क्रीन फ्लैश करती है और कैमरा फ्लैश करती है, तो यहाँ पे स्क्रीन फ्लैश छोड़ देंगे, कैमरा फ्लैश इनेबल कर लेंगे। प्रीव्यू आप देख सकते हैं, ऐसे कैमरा फ्लैश करता है। इसके बाद यहाँ पे साइलेंट notification अगर स्टेटस बार से हाइड करना है तो इसे ऑन कर सकते हैं, ऐसे कस्टमाइज कर लेंगे। स्नूजिंग आप बंद रखेंगे। स्नूजिंग वो होता है जैसे कि notification एक बार बार आपकी स्क्रीन पे आता है ना, जैसे आईफोन वगैरह में आता है, जब तक आप उसको पढ़ नहीं लेते तो स्नूजिंग कहते हैं उसको, आप बंद कर लेंगे वरना डिस्टर्बेंस होती है। notification डॉट आप यहाँ से बंद कर सकते हैं।
ये जो आइकन के ऊपर रेड डॉट होते हैं ना, ये नहीं दिखेंगे अब। इसके बाद यहाँ पे इन्हेंस notification ऑन रखेंगे अगर आपको व्हाट्सएप वगैरह के नीचे डायरेक्टली रिप्लाई का ऑप्शन चाहिए तो। बंद करना तो बंद कर सकते हैं। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।